Hi friends, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है Rani Sharma Kitchen में। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ Makar Sankranti स्पेशल बादाम की लड्डू और ये तिल की लड्डू। तो आप सबको मेरी तरफ से हैप्पी Makar Sankranti. तो देखिए मेरी बादाम की लड्डू और तिल की लड्डू की रेसिपी आप सबको कैसे लगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करिएगा, पूरा वीडियो जरूर देखिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, Makar Sankranti के लिए ये रामदाना लड्डू है और ये काले तिल की लड्डू और ये देखिए गुड़ वाली तिलकुट और चीनी वाली तिलकुट। तो चले फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Makar Sankranti स्पेशल लड्डू। तो हमने देखिए एक कटोरी तिल ले लिए हैं और एक कटोरी गुड़ ले लिए हैं। तो अब हम तिल को फ्राई करेंगे। तो अब हम पैन गरम होने के लिए रख दिए हैं। अब हम इसमें तिल को डाल देंगे। तिल को अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए तिल अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है, अब चटकने लगी है। तो अब हम इस गैस को बंद कर देंगे और तिल को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो अब हम पैन में आधा कप के लगभग हम पानी डालेंगे और अब हम ये गुड़ को डाल देंगे इसमें। अब गुड़ को अच्छी तरह से हम मेल्ट कर लेंगे। तो देखिए गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। अब हम एक प्लेट में पानी लेंगे। ये टिप्स बहुत ही अच्छा है। तो देखिए इस तरह पानी में डाल लीजिए। तो ये देखिए पानी में ये नहीं घुल रही है और देखिए कितनी अच्छी तरह से ये लड्डू बन जा रही है। तो आप इस तरह से देखिएगा चाश-, चाशनी तैयार हुई है कि नहीं। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से लड्डू हो जा रही है और ये पानी में भी नहीं घुल रही है। तो इसका मतलब है चाशनी तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसमें फ्राई किया हुआ तिल को डाल देंगे। तो हम इसमें ये तिल डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे तिल को। इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे तो इसका स्वाद इससे और भी बढ़ जाएगा। तो आप जरूर इलायची पाउडर थोड़ा सा डालिएगा। तो देखिए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, मैं हमेशा टिप्स और ट्रिक के साथ बताती हूँ। तब हम इसे गुड़ को अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो अब हम इस तरह हाथ पे पानी लगा लेंगे और, और हम लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम हाथ में ले लेंगे और इस तरह लड्डू बना लेंगे हम। तो देखिए तो इसी तरह हम सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह देखिए हमने अच्छी तरह से इस तरह लड्डू बना लेंगे।
तो देखिए कितनी अच्छी तरह से और आसान से बन रही है लड्डू। ये देखिए, तो आप जब भी बनाए तो हाथ में तेल ना लगाए, पानी लगाकर बनाए तो ये हाथ में चिपकेगी भी नहीं और बहुत ही आसानी तरह से लड्डू बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए मेरी Til_Ladoo की रेसिपी बनकर तैयार है। तो आप ज़रूर बताइएगा कैसे लगी मेरी तिल की लड्डू। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने बादाम को फ्राई करके इसका छिलका निकाल लिया है। तो हम चाशनी बनने के लिए गुड़ को रख दिए हैं इसमें। तो देखिए हमने चाशनी बनाने की तैयारी कर लिए हैं। तो चाशनी बन रहा है। देखिए गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें भी थोड़ी सी इलायची पाउडर डाल देंगे। तो हमने जिस तरह से तिल के लड्डू बनाया उसी तरह से हम बादाम की लड्डू भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए चाशनी बनकर तैयार है। अब हम इसमें बादाम को डाल देंगे। तो देखिए एक तार वाली चाशनी बन चुकी है। तो हम इसमें बादाम को डाल देंगे।
रुक रुक थोड़ी सी।
तो अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो देखिए ये बहुत गर्म है, तो इस तरह से हम लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा इसे जल्दी जल्दी बनाना पड़ता है। हमने हाथ में पानी लगा लिया है और लड्डू बनाकर हमने तैयार कर लिया है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा मेरी Til_Ladoo और BadamLadoo की रेसिपी आपको कैसे लगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए मैं घर पर ही कितनी आसान तरीका से बनाई हूँ BadamLadoo और Til_Ladoo। तो मैं हमेशा टिप्स और ट्रिक के साथ बताती हूँ, तो आप ज़रूर पूरा वीडियो देखिएगा। तो देखिए हमने Makar Sankranti के लिए दही भी जमा दिया है घर पर ही। तो ठंड बहुत है इसलिए हमने धूप में रख दिया है। तो देखिए ये कितनी अच्छी तरह से जम चुकी है। तो हम हर साल इसी तरह घर में ही दही जमाते हैं।